नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। आज हम लोग सेट नंबर 47 पढ़ेंगे। इससे पहले हम 50, 49, 48 ये पढ़ा चुके हैं। आज 47 पढ़ेंगे, धैर्यपूर्वक समझेंगे। क्वेश्चन कहता है कि 301 तथा 501 के बीच, पर बीच में जो इसने एक नई लाइन लिख दी है कि 301 तथा 501 को लेकर, तो ये जो बीच शब्द है उसे हटाया जाएगा। तो इसने क्लेरिफाई किया है कि इसको इंक्लूड किया जाएगा, मतलब जो नंबर है वो 301 से लेकर एंड सो ऑन 501 तक, अभी यहां तक बोला गया है कि ऐसी प्राकृतिक संख्या जो 7 से विभाज्य है उनका कुल योग क्या है। तो पहले देखो क्या 301 7 से जाता है, 28 21 जाता है, मतलब 301 7 से जाता है। तो इसके बाद 308 आएगा क्योंकि 7 जोड़ोगे, 7 जोड़ोगे 315 आएगा एंड सो ऑन। क्या 501 7 से आता है? 49 11 नहीं, 4 शेषफल बचता है। 4 शेषफल इसमें कम कर दो तो 497। मेरी बात को सीखना मगर प्यार से, सारे बच्चों बहुत अच्छे से एक एक बात को मोहब्बत से बताया जाएगा और प्यार से सिखाया जाएगा एक एक बात को। तो ये बात आप लोग समझ गए होंगे जो हम समझाना चाहते हैं। यहां पर 301 जो कि हमारा 7 का मल्टीपल है और 501 को जब आप देखते हो तो वो 7 का मल्टीपल नहीं है, तो उससे पहले कौन सा नंबर होगा? तो आप समझ गए होंगे 497, क्योंकि 501 को जब 7 से भाग दोगे तो शेषफल जो हमारा आएगा वो क्या होगा बच्चा, 4। तो 4 कम कर दोगे 497। लास्ट क्लास में हमने आपको सिखाया क्या था बच्चों, उसको समझो। यहां पर आप गैप को समझो, कितने गैप और किस हिसाब से। हमने बताया था कि पहले और लास्ट को घटा दो, 7 में से 1 गया, यहां 6 आया, 9 में से 0 गया, यहां 9 आया, 4 में से 3 गया, यहां 1 आया, और सभी में 7 7 का गैप है, 7 से डिवाइड करो प्लस 1, बोलो हाँ। तो यहां से नंबर ऑफ टर्म्स हमारे निकल आएंगे। या तो ऐसे कर लो या आप ऐसे टीएन बराबर a plus n minus one D हो जाएगा, बोलो हाँ। यहां पर टीएन मतलब अंतिम पद, ए मतलब प्रथम पद, डी मतलब दोनों का अंतर, और इसको आप सॉल्व कर लो। तो ये चीज आप जानते हो और चीजों को समझो। यहां वही चीज हमने भी किया है, अंतिम में से पहले को घटाया है, तो ये देखो टीएन में से ए गया तो 196 आया, और ये d से भाग जो कि सात से भाग दिया, और ये माइनस वन इधर है तो इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा। जब हम इसको भाग देंगे मासूम से दोस्तों, सात दूनी चौदह, और फिर जो ये आ रहा है क्या छप्पन, अट्ठाईस एक उनतीस, ये टोटल उनतीस नंबर ऑफ टर्म्स कितने हो गए हमारे, नंबर ऑफ टर्म्स हमारे इसमें कितने हो गए, उनतीस हो गए। प्यारे दोस्तों बोलो हाँ। एक एक बात को समझेंगे मगर प्यार से। एक चीज और समझिए, धीरे धीरे चीजों को हम जानेंगे बहुत अच्छे से। तो नंबर ऑफ टर्म्स हमारे क्लियर हो गए जो कि उनतीस हो गए। अब हमसे योग पूछता है, तो योग क्या है कि n by two A plus L, n by two A plus L इसका योग है। अब n कितना है, तो n हमारा क्या है ट्वेंटी नाइन है, बाई टू ए मतलब प्रथम पद, L मतलब अंतिम पद, तो इसको जोड़ के सीधे लिख दे, सात एक आठ ऐसे लिख दीजिए, नौ ऐसे लिख दीजिए और सात ऐसे लिख दीजिए। दोस्तों जब इसको हम दो से भाग देंगे, देखो कैलकुलेट तो करना ही पड़ेगा, दो से इसको भाग दीजिए तो ये जाएगा कितनी बार में जाएगा thirty nine, three ninety nine into twenty nine. अब उनतीस का गुणा कर लो नौ में, आप कर सकते हो सर कैसे, दो सौ नब्बे में उनतीस को घटा दो तो कहीं ना कहीं टू सिक्सटी वन, दो सौ इकसठ आएगा, तो वन ऐसे छब्बीस हासिल, तो वही टू सिक्सटी वन, तो टू सिक्सटी वन ऐसे सात यहां लिखा अट्ठाईस हासिल, उनतीस त्याय सत्तासी, तो छह सात तेरह दो पंद्रह हासिल एक, आठ दो दस एक ग्यारह, ग्यारह पांच सौ इकहत्तर इसका आंसर आएगा। बोलो हाँ। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, एक बार फिर से बताएंगे क्योंकि लिखा आपको यहां उनतीस नहीं दिया था। धैर्यपूर्वक हर एक चीज को समझाएंगे। तीन सौ एक तथा पांच सौ एक के बीच पर यहां ब्रैकेट में जो बोला है हम उसके हिसाब चलेंगे। तीन सौ एक तथा पांच सौ एक को लेकर मतलब इंक्लूड किया इसको, तो ये तो सात का मल्टीपल है, पर पांच सौ एक नहीं, पर उससे पहले चार सौ सत्तानवे, यहां से नंबर ऑफ टर्म्स निकाल लिए जो कि उनतीस पद आएंगे। हमें इस सीरीज का योग चाहिए n by two A plus L और इसको कैलकुलेट कर लो, then you will get the right answer of this question. चलिए बढ़िया क्वेश्चन था, ग्यारह पांच सौ इकहत्तर is the right answer of this question. देखिए कुछ क्वेश्चंस टफ होंगे और कुछ क्वेश्चंस आसान होंगे, हम सब लगाएंगे चाहे जैसा भी हो। दोस्तों दूसरा नंबर क्वेश्चन को हम ट्राई करेंगे और उसके बाद मुस्कुराएंगे, एक एक बात को समझेंगे मगर प्यार से।
कहता है दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्त है उनके महत्तम समावर्त्य का पंद्रह गुना है। मतलब आप ऐसे कर लो, जो एलसीएम है और एचसीएफ है, दो संख्याओं का आ, लघुत्तम समावर्तक उनके महत्तम समावर्तक का एलसीएम 15 टाइम्स है एचसीएफ के, ये हमसे बोला गया। फिर कहता है उनके लघुत्तम समावर्त्य एवं महत्तम समावर्त्य का योग 912 है। मतलब एलसीएम प्लस एचसीएफ का जो योग है वो 912 है। मासूम से दोस्तों यहां पर ये 15 है, ये कितना है 15 है और ये एक 16 हो गया, मतलब 16 एचसीएफ इज इक्वल टू 912। इससे इसको भाग दो जाएगा, मतलब ये कितनी बार में जाएगा, जब आप 16 से भाग दोगे तो 16 से ये जाएगा 5 और सत्तावन बार, 57, एचसीएफ इसका सत्तावन आ गया। एक बात को याद रखो, हमने पहले भी बताया है क्या कि LCM into HCF is equal to first number into second number. आप मेरे तरीके को समझना, खुशी मिलेगी। और हमने ये भी बताया है जो फर्स्ट नंबर होता है, मान लो x है फर्स्ट नंबर, तो s के साथ एचसीएफ का गुणा होता है और जो y है उसके साथ भी एचसीएफ का गुणा होता है। मतलब जो नंबर होंगे वो कहीं ना कहीं एचसीएफ के मल्टीपल होंगे। ये बात जीवन भर याद रखना। अब हमसे कह रहा है पहला नंबर 171 है, आप देख सकते हो 171 क्या सत्तावन गुणे तीन होता है? सर बिल्कुल, तो सत्तावन गुणे तीन ये फर्स्ट नंबर हो गया। तो इसका मतलब जो सेकंड नंबर है वो 57 का मल्टीपल होगा, तो 57 का मल्टीपल होगा। बट हम ऑप्शंस में देखते हैं तो सभी के इकाई अंक में पांच आ रहा है। ये तभी पॉसिबल है जब पांच का ही गुणा हो या पंद्रह का गुणा हो या पच्चीस का हो या पैंतीस का हो। तो अभी पांच ही का कर लो, पांच का किया सात पना पैंतीस हासिल अट्ठाईस, तो सेकंड नंबर दो सौ पिचासी आएगा, क्योंकि इसी सीरीज में सारे नंबर चल रहे हैं। अगर आपको कोई कष्ट है कि सर हम ना मनवे चाहे जो हो जाए, क्योंकि बच्चा आजकल क्या हम ना मनवे, तो उस केस में क्या करो, एलसीएम जो कि पंद्रह ऐसे आएगा, एचसीएफ जो कि सत्तावन निकला है, एचसीएफ यहां से सत्तावन निकला है, फर्स्ट नंबर 171 था, सेकंड नंबर आपको एक्स चाहिए।
गाइस हर एक चीज सिखाता हुआ मासूम सा टीचर। ये तीन बार में गया, तीन से ये पांच बार में गया, इसका गुणा करेंगे आंसर आ जाएगा। ये क्यों बताया गया, फ्यूचर में काम आती हैं ये सब बातें। चलिए मुस्कुराएंगे और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा। प्यारे दोस्तों यूथ में हमने ये टाइप के क्वेश्चन कराए हुए हैं, जैसे टेन की power four theta plus tan square theta बराबर इलेवन, ट्रिग्नोमेट्री बढ़िया से बताया हुआ, और सेक की power four theta minus sec square theta, तो वो भी इलेवन ही हो जाएगा। सर हम नहीं मानेंगे, वहां के केसेस जाकर देखिएगा, बहुत अच्छे से हमने ट्रिग्नोमेट्री वहां करा भी दिया है आपको। हर एक चीज को विस्तार से मोहब्बत से सिखाऊंगा। देखो क्या कहता है ये क्वेश्चन, कहता है टेन की power four theta and tan square theta is equal to eleven, is equal to eleven, और सेक की power four theta minus sec square theta का मान ज्ञात कीजिए। दोस्तों चीजों को समझो मगर प्यार से। अगर मैंने यहां से टेन स्क्वायर थीटा को कॉमन ले लिया तो कॉमन ले लिया तो tan square theta plus one is equal to किसके, इलेवन के। क्या मैं टेन स्क्वायर थीटा को sec square theta minus one नहीं लिख सकता? और tan square theta plus one already sec square theta ही होता है। गाइस गुणा कर दो तो सेक की power four theta minus sec square theta is equal to eleven. The right answer of this question guys eleven. मुस्कुराइए क्योंकि हम पढ़ाते हैं चीजों को मोहब्बत से। तो तीसरे के बाद चौथा नंबर दिखाइए। बढ़िया क्वेश्चन हो भी सकता है और नहीं भी, खतरा तो बना ही रहता है प्यारे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार को हम सीखेंगे और मुस्कुराएंगे। क्वेश्चन नंबर चार को हम सीखेंगे और मुस्कुराएंगे। चार वर्षों के अंतराल से जन्मे चार बच्चों की आयु का योगफल अड़तालीस है, तो सबसे छोटे बच्चे की आयु ज्ञात कीजिए। मासूम से दोस्तों देखो एक चीज समझो, चार वर्षों के अंतराल में जन्मे चार बच्चों की आयु का योगफल अड़तालीस है, मतलब अड़तालीस टोटल है, इसी चार से भाग दे दो तो बारह आ गया। अब देखो चार ही लोग हैं तो दो इधर हो जाएंगे दो इधर, ये सीरीज में इंक्लूड नहीं होगा बच्चा। और याद रहे हर एक टर्म्स के जो डिफरेंस होंगे वो चार चार के ही होंगे। हमने पूरा का पूरा कॉन्सेप्चुअल यूट्यूब में ये चीज बताई हुई है यूथ वाली किताब में, और एवरेज चैप्टर है।
चार वर्षों के अंतराल से चार बच्चों की आयु का 48 है तो चार से भाग दे दो, ये 12 आया, पर चार लोग थे तो ये सीरीज का टर्म्स नहीं होगा, दो इत्थे दो उत्थे होंगे। अब चार चार का अंतर तो इसी से आइडिया लगा देंगे, 12 से 12 में दो जोड़ो 14 और 12 में दो घटाओ तो 10, चार का अंतर भी हो गया, ये 18 हो गया, ये 6 हो गया। हमसे कहता है खुलकर कि सबसे छोटा कौन होगा तो 6 होगा। अगर किसी को इसमें डाउट हो तो वो डरे नहीं, वो x, x plus two, x plus four, x plus six ले, डिवाइड बाय चार, ए, इतना ले, बराबर 48 के कर दे। सॉरी x प्लस टू नहीं, x, x plus four, x plus eight, x plus twelve ये ले और बराबर 48 x निकाल ले और सबसे छोटा आपको मिल जाएगा। नहीं समझे तो अब हम समझा देते हैं कि सबसे पहले x लो, फिर x प्लस फोर लो, फिर x प्लस एट लो, फिर x plus twelve is equal to forty eight. मासूम से दोस्तों ये फोर एक्स हो जाएगा 48, तो ये 20 4 24 घटाओगे 24 तो x बराबर 6। यहां से भी सबसे छोटा नंबर आपको 6 मिलता है। जी हां प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ेंगे और मोहब्बत से सीखेंगे। ये क्वेश्चन एक अच्छे लेवल का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन एसएससी के एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। हम आपको मोहब्बत से सिखाएंगे प्यारे दोस्तों, बहुत प्रॉपर वे में। ये आसान है, आपको बस हल्का सा समझना है और डरना तो बिल्कुल नहीं है। X is equal to five plus five की power one by three plus five की पावर टू बाई थ्री। दोस्तों ये चीज लिखा हुआ है, बाकी ये इक्वेशन के फॉर्म में आना चाहिए। जी हाँ, देखिए कैसे करेंगे हम। पहले क्या करेंगे, इस पांच को इधर ले आएंगे, जिससे x माइनस पांच हो गया, पांच की पावर एक बटा तीन और पांच की पावर दो बटा तीन हो गया। बोलो हाँ प्यारे दोस्तों, दोनों साइड हम क्या कर देंगे, होल क्यूब कर देंगे। क्या कर देंगे, होल क्यूब कर देंगे। तो ये हो जाएगा x माइनस पांच का whole cube, same as it is, five की power one by three and five की पावर टू बाई थ्री का होल क्यूब। ऐसा करने के बाद फिर इसका होल क्यूब खोलेंगे और हमें याद है कि ए क्यूब बी क्यूब करके ए क्यूब पांच का क्यूब एक सौ पच्चीस, पांच तिहाई पंद्रह एक्स और ये x माइनस पांच। मासूम से दोस्तों यहां करोगे क्यूबिक से क्यूबिक कटेगा तो ये पांच, क्यूबिक से क्यूबिक पांच का स्क्वायर पच्चीस प्लस थ्री ऐसे पांच, पांच की पावर वन बाई थ्री इंटू पांच की पावर टू बाई थ्री, और साथ ही साथ अब ये वैल्यू यहां साथ में आएगी, यहां कौन सी वैल्यू ये आएगी, पर हम ये नहीं लिखेंगे, इसके प्लेस में ये x माइनस पांच लिखेंगे। बस इस क्वेश्चन में मेन खेला बच्चा यही था। अब क्वेश्चन को हटाएंगे और समझेंगे क्या, मगर प्यार से। तो ये x क्यूब हो गया, ये 125 हो गया, माइनस का पंद्रह एक्स स्क्वायर हो गया, और ये हो गया पंद्रह पचहत्तर एक्स प्लस का। छोटी छोटी बात को समझिए, पच्चीस पांच तीस ये हो गया, ये चीज पांच ही हो जाएगी, पांच तिया पंद्रह और ये माइनस का सेवेंटी फाइव। गाइस अब बाकी उसमें आप देखिएगा, पहला एक्स क्यूब दिख रहा होगा, दूसरा पंद्रह एक्स स्क्वायर दिख रहा होगा, यहां पंद्रह एक्स है, यहां पचहत्तर, तो प्लस का साठ एक्स दिख रहा होगा बराबर। बाकी सबको उधर भेज देते हैं, एक सौ पच्चीस तीस इधर गया, एक सौ पच्चीस और तीस एक सौ पचपन माइनस पचहत्तर। जब हम अपने क्वेश्चन को अब देखेंगे तो क्वेश्चन में तो एक्स क्यूब माइनस का पंद्रह एक्स स्क्वायर साठ एक्स प्लस सौ है, तो इस केस में हम क्या करेंगे, यहां पर अपने मन से इधर साइड प्लस का सौ कर दो, तो इधर माइनस का सौ कर दो। इस चीज को हम यहां लिख देते हैं एक्स क्यूब, क्योंकि नीचे दिखेगा नहीं, माइनस का पंद्रह एक्स स्क्वायर साठ एक्स प्लस सौ, और इधर जब आप करोगे तो पच्चीस का खेला आ जाएगा, पच्चीस में जोड़ दो तो एक सौ अस्सी। प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आएगा इस समाज के सामने जो आएगा वो आपके सम्मुख है। क्या है बच्चों, आप खुद देखिए और मुस्कुराइए। One eighty is the right answer of this question. क्या दोबारा बताना पड़ेगा? जी हाँ सर, बिल्कुल बताइए। वंस अगेन हमारे शब्दों को समझो। X is equal to five plus five की पावर वन बाई थ्री प्लस फाइव की पावर टू बाई थ्री। तो हमने क्या किया, ये वैल्यू इत्थे ले आए। जब ये इत्थे आ गई तो ये x माइनस फाइव हो गया, फाइव की पावर वन बाई थ्री प्लस फाइव की पावर टू बाई थ्री। हमने इसका होल क्यूब कर दिया मासूम से दोस्तों, और इधर भी किया तो a cube b cube minus का three a b, three a b और a minus b, same as it is इधर, और कैलकुलेट देम। तो सीखो मगर प्यार से, जी हाँ। चलिए कम टू नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाइए इन मासूम से दोस्तों को। एक एक बात को धैर्य, संयम और विवेक से सीखेंगे और आप लोग बढ़िया से इनको सीखिए। इसीलिए हम इन्हें प्रकाश अवस्थी ऐप में पढ़ा रहे हैं। लाइव क्लास इसलिए नहीं, कम समय में आप सीख भी जाओगे, चीजों को जान भी जाओगे, जो लिखने वाली बात है वो लिख भी लोगे, ये भी चीज है। और बाकी सेट तो अच्छे हैं।
कहता है पंद्रह लड़कों का औसत भार छप्पन है और बारह लड़कियों का औसत भार पैंतालीस है। सभी लड़कों और लड़कियों का औसत भार क्या है? मासूम से दोस्तों एक चीज समझो, पंद्रह बॉयज हैं तो बॉयज कितने हैं? पंद्रह, और उनका जो वेट है वो छप्पन केजी है, यानी मोदी जी, और बारह लड़कियां हैं, बारह गर्ल हैं, तो गर्ल कितनी है? बारह, और उनका वेट है पैंतालीस केजी। देखो मगर प्यार से तरीका समझना, एक्चुअल में इसका आप रेशियो ले लो, पांच और चार का रेशियो आया। हमने तरीका बताया है कि छप्पन पैंतालीस, तो छोटा क्या है पैंतालीस, तो मिनिमम पैंतालीस किलो तो वेट होगा ही होगा। पैंतालीस से छप्पन ग्यारह ज्यादा गुणा पांच तो पचपन हो गया, और ये पांच चार नौ बटेगा तो सब में नौ से भाग दे दो, तो नौ से भाग दोगे न छह को छह तो सिक्स प्लस समथिंग आएगा, इसको जोड़ोगे तो इक्यावन प्लस समथिंग, तो राइट आंसर इक्यावन। अगर किसी को कोई आपत्ति हो, वो मासूम सा बच्चा छप्पन गुणे पांच कर ले, पैंतालीस गुणे चार कर ले और नौ से भाग दे दे, यही चीज आएगी, चाहे आप जो करें, इक्यावन प्लस समथिंग। एक बार फिर से समझो, पंद्रह लड़के हैं जिनका वेट छप्पन केजी है और बारह लड़कियां हैं जिनका वेट पैंतालीस। एक तरीके से औसत निकालना है तो हम यहां रेशियो ले सकते हैं, पांच और चार का हमने रेशियो ले लिया। अब छप्पन का पांच में गुणा करेंगे तो ऐसा नहीं शॉर्टकट में हम करते हैं तो इसमें देखो छोटा कौन है पैंतालीस किलो, तो मिनिमम पैंतालीस है, पैंतालीस से ये कितना ज्यादा ग्यारह, एक का ग्यारह तो पांच का कितना पचपन ज्यादा। अब बटेगा तो सब में क्योंकि औसत है नौ से भाग। You know guys the right answer of this question guys. चलिए छठे के बाद कमरे जी सातवां दिखाइए, ये वो मासूम बच्चे हैं जो सीखते हैं। सातवां नंबर क्वेश्चन, प्यारे दोस्तों बढ़िया क्वेश्चन है, इसको कराने से पहले इस पे हम थोड़ा सा ज्ञान दे दें। वैसे आप अगर हमारा yct मैथ का मेंसुरेशन पढ़ लिया होगा, जो कि अठारह घंटे यूट्यूब में पढ़ाया है, इतिहास गवाह है, दिल खुश हो जाएगा। उससे अच्छा तरीका आप पूरे यूट्यूब पे नहीं ढूंढ पाओगे, ऐसा मेरा खुद का मानना है। आप एक बार देखना, क्योंकि टाइप वाइज किताब थी, मोहब्बत से पढ़ा दिया है हमने। समझो हमने बताया है कि जैसे एक समबाहु त्रिभुज है, क्या है एक समबाहु त्रिभुज है, इसकी सारी भुजाएं बराबर होती हैं। अगर कोई हमसे हाइट के बारे में कहे तो हाइट होता है रूट थ्री बाई टू ए, बोलो हाँ। अगर हम इसे क्षेत्रफल के बारे में कहें तो रूट थ्री बाई फोर भुजा का स्क्वायर। अगर इसकी अंतः त्रिज्या के बारे में कहें तो ए अपॉन टू रूट थ्री होता है। अगर इसकी परिवृत्त की त्रिज्या ए अपॉन रूट थ्री होता है। और अगर इसके अंतः त्रिज्या और परिवृत्त की त्रिज्या का रेशियो तो वन इज टू टू का होता है। क्यों समझो मगर प्यार से, ये सब हमने वहां पर विस्तार से बताया। अंतः त्रिज्या स्मॉल आर, ये चीज कैपिटल आर, ये ऐसे बनता है।
और कैपिटल आर और स्मॉल आर का जो रेशियो होता है गाइस टू इज टू वन होता है, समझ रहे हैं ना। तो कहता है एक सम त्रिभुज के परिवृत्त की त्रिज्या आठ है, मतलब दो बराबर आठ तो एक बराबर चार, मुद्दा खत्म। वहां पर हमने बहुत कुछ लिखवाया हुआ है, पढ़ो, समझ रहे हैं ना। अगर आपने पढ़ लिया तो खुशी इतनी मिल रही होगी कि आपके पैर जमीन में नहीं होंगे, ऐसा माना जाता है। सात के बाद आठवां नंबर सीखेंगे, मोहब्बत से कराता मासूम सा टीचर यानी मैं। क्या कहता है क्वेश्चन, एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार वर्षों में दो गुनी हो जाती है। हमारे पास कोई एक प्रिंसिपल है और यह प्रिंसिपल चार वर्ष में दो गुना यानी टू पी हो जाता है। जी हां, तो कितने वर्ष में यह राशि आठ गुना हो जाएगी? भाई चार वर्ष में दो गुना, फिर चार वर्ष लगाओ तो चार पी चार गुना, फिर चार वर्ष लगाओगे तो आठ गुना, मतलब एक का दो, दो का चार, चार का आठ। मेरे मासूम से दोस्तों, क्वेश्चन चक्रवृद्धि ब्याज का है तो बारह वर्ष लग जाएंगे। कितने लग जाएंगे? बारह वर्ष लग जाएंगे। ये क्वेश्चन कंपाउंड इंटरेस्ट का था तो ऐसे करते हैं, मान लो साधारण ब्याज का होता, मान लो तो वो टू पी, तो हम देखते कि चार वर्ष में ब्याज मिलता है क्या, एक पी, और हमसे अगर आठ पी पूछता तो हमें ब्याज में सात पी चाहिए, तो सात चौक अट्ठाईस आंसर ये एसआई में आता और ये सीआई में, तो हमसे सीआई पूछा गया है तो बारह वर्ष आंसर है। अगर एसआई पूछता तो अट्ठाईस वर्ष। भाई पी रुपया लगाया, चार वर्ष में टू पी तो पी रुपया चार वर्ष में मिला, तो अट्ठाईस वर्ष में सात पी जोड़ोगे तो आठ पी। समझदार के लिए इशारा काफी, एक नहीं दो बताए। चले भाई कम्युनिटी नेक्स्ट दिखाइए। दोस्तों सीखेंगे मगर प्यार से, सर सिखाओ तो मगर प्यार से। क्वेश्चन नंबर नौ को करेंगे और मुस्कुराएंगे। हर चीज सीखना है, हर एक चीज, और जबरदस्त तरीके से। एक राशि दो वर्षों में सात सौ पैंसठ और साढ़े तीन वर्षों में आठ सौ तिहत्तर हो जाती है। गाइस समझो, दो वर्ष में कोई पैसा सात सौ छप्पन हो जाती है और साढ़े तीन वर्ष में वही पैसा आठ सौ तिहत्तर। तो देखा जाए इसका अंतर डेढ़ वर्ष में आपको ब्याज में कितना मिला, तेरह में से छह गया, सात मिला, छह में से पांच गया, एक मिला, और प्यारे दोस्तों एक सौ सत्रह रुपए आपको ब्याज में मिले। डेढ़ वर्ष में आपको एक सौ सत्रह रुपए मिले, बोलो हाँ। और जब आप ये चीज जानते हो बच्चा, तो इस डेढ़ से आपने भाग दे दो, ये जाएगा, इस पे विचार कीजिए, तो तीन से पहले भाग दे दो, तो तीन से फिर दो का गुणा कर दो।
तीन से भाग दो, दो से गुणा कर दो तो थर्टी नाइन, थर्टी नाइन का दो गुना, एक सेकेंड, थर्टी नाइन जाना नब्बे, हाँ थर्टी नाइन का दो गुना, थर्टी नाइन का दो गुना अठहत्तर, मतलब एक वर्ष में आपको अठहत्तर रुपए ब्याज मिलेगा। तो दो वर्ष में आपको एक सौ छप्पन रुपए का ब्याज मिला होगा, तो मूलधन इसका छह सौ रुपए हो जाएगा। तो अठहत्तर रुपए ब्याज का दिख रहा है, और किसमें से, छह सौ में से गुणा हंड्रेड, दो जीरो से दो जीरो, छह से भाग दोगे तेरह सत तिरछंग अठहत्तर, तेरह percent is the right answer of this question guys. देखिए कितने प्यार से हम कर रहे हैं नौवां नंबर क्वेश्चन, और आप ये चीज समझ गए होंगे। बोलो हाँ। नौवें के बाद दसवां समझेंगे और प्यार से समझेंगे। एक बार कहो तो नौवां समझा देते हैं वंस अगेन। देखो हमसे कहता है कि दो वर्ष में कोई पैसा सात सौ छप्पन हो जाता है और साढ़े तीन वर्ष में आठ सौ तिहत्तर। तो देखा जाए ब्याज में हमको मिला एक सौ सत्रह, जो कि समान डेढ़ वर्ष में मिला। तो एक वर्ष में अठहत्तर, दो साल पहले जाओगे मूलधन निकाला छह सौ, तो एक साल में ब्याज अठहत्तर मिल रहा है। किस पे मिल रहा है, छह सौ पे गुणे हंड्रेड, तेरह परसेंट। कई बार ऐसा पढ़ाया गया है। चलिए दसवां नंबर पढ़ेंगे, वो भी मुस्कुरा के। कहता है एक किस्म का शक्कर तीन रुपया बीस पैसे प्रति किलोग्राम पर बीस परसेंट हानि, और दूसरा देखो एक किस्म का है जो कि बीस परसेंट हानि है। हानि का अर्थ आप जानते हो कि पांच की चीज चार में बेची जा रही है और चार बराबर तीन रुपया बीस पैसा, तो चार से भाग दोगे तो अस्सी पैसे, अस्सी पैसे का यहां गुणा करोगे तो ये चार रुपए आ जाएगा। बोलो हाँ। फिर हमसे कहता है और दूसरी किस्म में छह रुपए प्रति किलोग्राम पर बीस परसेंट लाभ, बीस परसेंट लाभ मतलब एक बटा पांच, मतलब पांच की चीज छह में, और यही छह बराबर छह रुपए, पांच बराबर पांच रुपए। तो देखा यह जाए कि दो केजी माल, दो केजी माल नौ रुपए का और एक केजी माल साढ़े चार रुपए का। बोलो हाँ। क्वेश्चन को पढ़ते हैं आगे। यदि समान मात्रा में दोनों को मिलाया जाए, अब दोनों को एक एक किलो मिला दिया तो दो किलो हो गया, नौ रुपए, एक किलो साढ़े चार रुपए, तो मिश्रण साढ़े चार रुपए प्रति किलोग्राम पर बेचा जाए। अरे साढ़े चार रुपए की चीज और साढ़े चार में बेचोगे तो क्या लाभ होगा? नहीं। तो इसका right answer no profit no loss, no profit no loss मतलब ना ही लाभ हुआ ना ही हानि। भाई साढ़े चार में लाए, साढ़े चार में ही बेच रहे हैं तो कुछ भी नहीं हुआ। हाँ, समय की बर्बादी हुई, उसके बारे में कोई बातें नहीं हो रही है, मुद्दा खत्म, समझ गए। चलिए आगे बढ़ेंगे। प्यारे दोस्तों, ये क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन है, धैर्यपूर्वक समझना, ठीक है। ये परमुटेशन का क्वेश्चन है, अभी प्लेलिस्ट में जाना, यूट्यूब में परमुटेशन पढ़ाया भी है, वहां देखना, खुशी मिलेगी आपको, एक एक चीज की खुशी मिलेगी और चीजों को जानेंगे। कहता है छह पुरुषों एवं चार महिलाओं के समूह से पांच लोगों की एक समिति बनाई गई। पहले समझो कितने पुरुष हैं, छह मेल हैं, चार फीमेल हैं, और इससे एक समिति बनाई गई है जिससे पांच लोगों को लिया गया है। कितने लोगों को लिया गया है? पांच लोगों को लिया गया है, पांच लोग लिए गए। बात को समझना, यदि समिति में कम से कम एक महिला सम्मिलित हो, कम से कम, भाई एक भी हो सकती है, भाई पांच लोग हमें सेलेक्ट करना है, एक भी हो सकती है महिला, दो भी हो सकती है, तीन भी हो सकती है, चार भी हो सकती है, पांच नहीं हो सकती क्योंकि चार ही महिला है। तो वुमेन लिख देते हैं, फीमेल की जगह वुमेन लिख देते हैं, ठीक है, मेल और वुमेन। तो ऐसा करते हैं कि टोटल में से एक भी महिला ना हो, आंसर आ जाएगा। सर कैसे? टोटल इसका दस लोग हो गए, दस में से पांच को सेलेक्ट कर लिया गया। अब टोटल में से एक भी महिला नहीं तो पुरुष से लेने हैं, पुरुष छह में से पांच लोग हैं, तो टोटल में से पुरुष घटा दोगे तो महिला ऑटोमेटिक आ जाएगी। फिर समझो, छह पुरुषों एवं चार महिलाओं के एक समूह से पांच लोगों को एक समिति बनानी है, तो छह पुरुष हैं, चार महिलाओं में से एक समिति बनानी है, हमें कोई दिक्कत नहीं। कह रहा समिति में कम से कम एक महिला हो, तो इसकी केसेस बनेंगे क्या, एक भी हो सकती है, एक महिला तो इसका मतलब चार पुरुष, दो महिला भी हो सकती है, तो तीन पुरुष, तीन महिला भी हो सकती है, दो पुरुष, चार महिला हो सकती है, एक पुरुष। ये कंडीशन से सॉल्व करना होता है। तो एक्सपर्ट्स कहते हैं कि आप टोटल कि दस लोग थे, अगर पांच रैंडमली सेलेक्ट करते तो टोटल केस ये होते, और उनमें से महिला हटा दो, पुरुष को सेलेक्ट कर लो। तो पुरुष को जब सेलेक्ट कर लिया हमने और इस टोटल में से घटा दिया, बाय डिफॉल्ट महिला का खेला हो गया। अब इसको कैलकुलेट करना है। देखो एक चीज समझो, हमने पढ़ाया हुआ है, चीजों को समझना है कि एनसीआर बराबर एनसीएन माइनस आर। जैसे एन, जैसे हमसे कह रहा है छह सी पांच लिखा है, तो इसका अर्थ ये होता है मासूम से दोस्तों कि इसे हम सिक्स सी वन भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि इन दोनों का योग देखो छह है, इन दोनों का योग देखो एन ही है। बोलो हाँ। अब देखो दस सी फाइव, तो दस सी लिखा है, पांच सीढ़ियां उतरनी, तो दस नौ आठ सात छह, क्योंकि पांच सीढ़ी उतारा है। और ये पांच का मतलब पांच फैक्टोरियल वहां पढ़ाया हुआ यूट्यूब में, पांच फैक्टोरियल का अर्थ होता है 120। क्या होता है? 120। यहां सिक्स सी फाइव तो इसे सिक्स सी वन, क्योंकि एक ही सीढ़ी, क्योंकि जो इसकी वैल्यू आएगी वही इसकी आएगी, तो इसकी जगह हम सिक्स सी वन लिख देते हैं और एक सीढ़ी उतार देते हैं, तो छह और एक फैक्टोरियल की वैल्यू एक ही होती है, कोई फर्क नहीं पड़ता। मासूम से दोस्तों ये देखो दस ये है, छह ये, तो एक सौ बीस, ए, साठ हो गया, इससे ये दो बार गया, दो से ये चार बार गया, नौ चौक को छत्तीस गुणे सात माइनस छह। दोस्तों सात छंग बयालीस चार हासिल, सात तिया इक्कीस चार तीन सौ बावन माइनस छह तीन सौ नहीं सात इक्कीस दो सौ बावन माइनस छह दो सौ छियालीस is the right answer of this question. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा बच्चा 246 आएगा। बोलो हाँ। देखिए हम पढ़ाते हैं, जो भी पढ़ाएंगे आपको कॉन्सेप्चुअल पढ़ाएंगे, और रिकॉर्डेड लेक्चर में बस ये है कि आप मतलब जो रिकॉर्ड कर रहे हैं ये सिर्फ लाइव ही समझो एक तरीके से, बस ये है कि कमेंट नहीं देखा जाता इसमें, सिर्फ पढ़ाने पर। और उससे क्या है कि आपका समय, इंटेंशन कि इसका नाम नहीं ले रहे उसका नाम नहीं ले रहे, आपको मोहब्बत से पढ़ाया जाता है। कैसा लगा? चले बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। बारह नंबर क्वेश्चन को पढ़ेंगे और मोहब्बत से पढ़ेंगे। आपका प्रकाश अवस्थी ऐप में ही एक ग्रुप है, वहीं पर पीडीएफ पड़ी हुई है, तो इधर उधर भटकना नहीं है कि सर हमें यहां पीडीएफ नहीं दिख रही है, जहां ये वीडियो दिखता है, ग्रुप में मिल जाएगा, ठीक है, टेलीग्राम में भी मिल जाएगा। यदि किसी वस्तु पर दस परसेंट की छूट देकर चार सौ पचास में बेचा गया, उस वस्तु का अंकित मूल्य। मासूम से दोस्तों दस परसेंट छूट मतलब दस की चीज कितने में बेच रहे हो? नौ में, नौ बराबर साढ़े चार सौ मतलब पचास गुना, तो दस गुणे पचास पांच सौ is the right answer of this question. आसान क्वेश्चन था। बारह के बाद तेरह नंबर पढ़ेंगे, कितना? थर्टीन नंबर पढ़ेंगे। क्या कहता है? किसी संख्या का तीन बटा पांच उस संख्या के पचास परसेंट से पंद्रह अधिक है, वह संख्या क्या है? किसी संख्या का तीन बटा पांच, तो तीन बटा पांच का अर्थ होता है साठ परसेंट। तीन बटा पांच का अर्थ होता है क्या? साठ परसेंट। और उसी संख्या के पचास परसेंट का जो डिफरेंस आ रहा है वो पंद्रह आ रहा है।
समझो, किसी संख्या का तीन बटा पांच दैट मीन्स साठ परसेंट माइनस में उसी संख्या का पचास परसेंट और किसके अंतर के बराबर है, पंद्रह के। बस खेल जाओ गाइस, दस परसेंट की वैल्यू पंद्रह के बराबर और हंड्रेड परसेंट बराबर डेढ़ सौ। तो right answer of this question guys डेढ़ सौ होगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन को पढ़ेंगे मोहब्बत से, और स्पीड टाइम डिस्टेंस भी बहुत प्यार से यूट्यूब में पढ़ा दिया गया है, कॉन्सेप्चुअल yct का उतना पढ़ लोगे मोर देन सफिशिएंट, इतना कॉन्सेप्चुअल पढ़ाया वहां पर। कहता है यदि एक रेलगाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटा से चलती है और वो गंतव्य स्थान पे 11 मिनट देरी से पहुंचती है, लेकिन 50 किलोमीटर चलती है और 5 मिनट देरी से पहुंचती है, अपनी यात्रा पूरी करने में लिएगा सही समय। हमसे यहां टाइम का खेला पूछ दिया बच्चों, क्या पूछ दिया गया? टाइम का खेला। तो टाइम पूछा गया तो डिस्टेंस दोनों केस में बराबर होंगी। राइट टाइम हमने टी माना है, अगर 40 की स्पीड चलते हैं और राइट टाइम क्या है, टी है, और 11 मिनट लेट हो रहे हैं तो प्लस का 11 समय लग रहा है, ये डिस्टेंस आई। और राइट टाइम टी है और 6 मिनट 5 मिनट की देरी भी हो रही है तो भी हम जोड़ देंगे। तो दोनों केस में डिस्टेंस, क्योंकि डिस्टेंस बराबर speed into time, right time T मान लिया, बाकी आप समझदार हैं। 40, 44, 5t, 25, तो टी ये आ गया, 44 में से 25 गया, 44 में से 25 गया, 19 आएगा। The right answer of this question guys, 19 minute is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वह 19 मिनट होगा। चलिए 14 के बाद 15 नंबर क्वेश्चन को करेंगे, मगर प्यार से सभी लोग इन चीजों को हम सीखेंगे बहुत अच्छे से। 108 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से विपरीत दिशा से आ रही 112 मीटर लंबी दूसरी ट्रेन से 6 सेकंड में पार कर जाती है। दूसरी रेलगाड़ी की चाल क्या है? हमने पचासों बार बताया है कि जब दो ट्रेन एक दूसरे की ओर आते हैं, एक दूसरे की ओर आते हैं तो उनकी स्पीड ऐड होती है, जिसे हम रिलेटिव स्पीड कहते हैं। क्या स्पीड ऐड होती है जिसे हम रिलेटिव स्पीड कहते हैं। और पहली 108 है, दूसरी 112 है, 6 सेकंड है। हम अपने तरीके से बता रहे हैं, आप उसको समझो। अगर हमारा तरीका नहीं पसंद आए तो फिर आप जनरल लगा सकते हो, टी बराबर you one plus A L one plus L two upon U one plus U two और पांच बटा अट्ठारह का गुणा कर देना, जो आएगा वो आपका आंसर लाएगा। हमारा तरीका समझो, ट्रेन की लेंथ हमेशा ऐड होती है, 108 112 दोनों को जोड़ दिया, 220 आया, 220 मीटर आया। और ये जो दूरी हुई है वो 6 सेकंड में हुई है। कितने सेकंड में? 6 सेकंड में। एक चीज समझो, अगर हमसे कोई कहता है आ, एक्स किलोमीटर पर आवर, तो एक घंटे में 3600 सेकंड होते हैं, और एक्स किलोमीटर तो एक्स इंटू हजार, यूट्यूब में हमने जैसे ही पढ़ाया है उसी हिसाब से पढ़ाते हैं हम यहां पर भी, तो बता दे रहे हैं, वहां पर पढ़ लेना। तो 220 मीटर 6 सेकंड में गया। अब देखो 360, सॉरी 600 का गुणा करेंगे। सर 600 को क्यों किया, 1200 का क्यों नहीं किया? जहां 600 का गुणा किया तो 600 गुणा 6 3600 सेकंड, और इसका अर्थ हुआ एक घंटा। यहां पर गुणा कर दिया 6 दूनी 12, 12 एक 13, तीन जीरो मतलब किलोमीटर। तो ये स्पीड हो गई 132 किलोमीटर प्रति घंटा। और प्यारे दोस्तों पहले की स्पीड हमें 50 दी गई है तो दूसरे की स्पीड 42 हो जाएगी, 82 किलोमीटर पर आवर, बयासी, सॉरी बयासी, सॉरी 82, 82, बयालीस बोल दिया होगा, 82, बयासी बोलते हैं। अब ये नहीं कि तुम नया वायरल कर दो कि सर बयालीस, बयासी को बयालीस बोलते हैं, समझ गए ना, 82 वो हो जाता है। चलिए, तो समझदार के लिए इशारा काफी। 15 के बाद 16 नंबर करेंगे, बहुत अच्छे से करेंगे और मुस्कुरा के करेंगे। दोस्तों हर एक चीज को पढ़ाया जाता है, सिखाया जाता है, समझाया जाता है। क्या कहता है क्वेश्चन? कहता है एक बैग में एक रुपए पचास पैसे दस पैसे मूल्यांक के सिक्के हैं। एक रुपए पचास पैसे के सिक्के 2 और 5 के अनुपात में है, मतलब एक रुपए पचास पैसे और दस पैसे। ये जो कॉइन के रेशियो है वो 2 और 5 के रेशियो में है। और फिर हमसे कहता है 50 पैसे और 10 पैसे के सिक्के का जो रेशियो है वह 4 और 9 है। ऐसे केस में ये 50 पैसे वाला सेम कर लो तो 4 4 का गुणा यहां, 5 5 का गुणा यहां कर लो। ऐसा करते ही ये 8 हो गया, ये 20 हो गया और ये 9 पना 45 हो गया। 8, 20 और 45। अब हम इसको समझेंगे क्या कहता है क्वेश्चन। यदि बैग में कुल 1125 रुपए हैं तो एक रुपए के सिक्के क्या हैं? तो अब आप इस पे दिमाग लगाओ, ये तो कॉइन की बात कर रहा है। अब 8 रुपए के मतलब 8 20 45, तो ये 8 एक एक रुपए के, तो ये 8 यूनिट कर लो। ये 20 कॉइन है 50 पैसे के, तो अगर रुपए में कन्वर्ट करें तो 10 रुपए हो गए, क्योंकि 20 कॉइन है, 50 पैसे तो 10 रुपए, तो 10 यूनिट कर लो।
पैंतालीस दस पैसे के तो साढ़े चार रुपए मतलब फोर पॉइंट फाइव यूनिट कर लो। और ये जो आया है वो हमारे किसके बराबर, ग्यारह सौ पच्चीस के, इसको जोड़ लो, ये two two point five unit is equal to ग्यारह सौ पच्चीस। प्यारे दोस्तों कहीं ना कहीं दो सौ पच्चीस से ये जाएगा कितनी बार में, पांच बार में, पचास बार में, मतलब एक यूनिट बराबर दिख रहा है ना पचास, एक यूनिट बराबर पचास के, और हमसे कह रहा है एक रुपए वाले कॉइन क्या है, पचास का गुणा करोगे चार सौ आंसर आएगा। The right answer of this question guys four hundred coins, कितना, four hundred coins is the right answer. देखो एक रुपए वाले, पचास पैसे वाले, दस, दस रुपया नहीं दस पैसा है, सॉरी ये पचास पैसे हैं, ओहो पचास पैसे दस पैसे, पैसे मतलब पचास पैसे मतलब एक बटा दस हो जाएगा रुपया में, और ये एक बटा दो हो जाएगा। दो और पांच के रेशियो में, चार और नौ के रेशियो में, तो रेशियो बराबर कर लिया आठ बीस पैंतालीस। अब ये एक एक रुपए वाले एक से भाग दोगे तो आठ आएगा, पचास पैसे वाले आधे से भाग दोगे दस आएगा, पैंतालीस पैसे वाले मतलब दस दस पैसे वाले हैं तो पैंतालीस दस से भाग दोगे फोर पॉइंट फाइव आएगा, सभी को जोड़ोगे तो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव यूनिट आएगा, जो कि ग्यारह सौ पच्चीस के बराबर, तो एक यूनिट बराबर पचास के और आठ यूनिट बराबर चार सौ के। सोलह के बाद सत्रह पढ़ेंगे, वो भी कैसे, मोहब्बत से। कैसे, मोहब्बत से। कहता है संख्या दो दो तीन छह आठ नौ पांच पांच की माध्यिका निकालें। माध्यिका का रूल आप जानते हो और याद रहे यूट्यूब में yct मैथ का जो पढ़ाया उसमें सारे टाइप के पढ़ने बढ़िया लेवल के पता है। समझो पहला रूल होता है इसको असेंडिंग ऑर्डर, बढ़ते हुए क्रम में दो कॉमा दो, फिर उसके बाद तीन लिखोगे, फिर उसके बाद देखो पांच बार पांच तीन बार है, फिर छह आठ नौ है। ये पहला होता है बढ़ते हुए क्रम में। दूसरा रूल हमारा ही वाला कि शुरुआत से मान लो तीन काटे तो अंतिम से तीन काटे, फिर एक एक, इसकी जो माध्यिका होगी वो पांच होगी। ठीक है, जब वहां से पढ़ोगे तो फर्जी क्वेश्चन लगेंगे। चले इसको समझेंगे मोहब्बत से। अट्ठारह नंबर क्वेश्चन, जी हां, चौदह मीटर व्यास के आधार वाले, तो चौदह मीटर व्यास के आधार वाले, तो ये आधार है चौदह मीटर, तो मतलब त्रिज्या हो गई सात मीटर। बोलो हाँ, 24 मीटर ऊंचे शंक्वाकार तंबू, मतलब ये कोन हो गया और 24 इसकी लंबाई है तो इसकी स्लंट हाइट हो गई क्या 25, क्योंकि ट्रिपलेट्स होता है 7 24 25। कितने वर्ग मीटर कैनवास की आवश्यकता होगी, मतलब इसके curve surface area pi R L की बात करता है। पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, त्रिज्या सात ही है इसकी, और इसकी स्लंट हाइट 25 है। 7 से 7 गया, 550 मीटर स्क्वायर की रिक्वायरमेंट होगी कर्व सरफेस एरिया, क्योंकि उसी में तो कपड़ा लगेगा। अरे बोलो बोलो, टेल टेल, अब तुम ना कह देना 11 का मल्टीपल दोनों, तो एक ही आंसर है 550, पर नन ऑफ these भी तो रखा है, वहां गड़बड़ कर दोगे। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 को समझेंगे। बढ़िया क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, चीजों को समझेंगे मगर प्यार से। देखो कहता है zero zero five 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 minus five एक त्रिभुज के शीर्ष हैं। पहले देखो अगर हम इसको कोऑर्डिनेट के अकॉर्डिंग रखना चाहें तो जीरो जीरो यहां आ गया, बोलो हाँ। पांच पांच यहां आ जाएगा, बोलो हाँ। एक पांच माइनस का पांच है तो माइनस का पांच इधर आएगा और पांच यही वाला, माइनस पांच पांच यही वाला, बोलो हाँ। तो ये ऐसे बन जाएगा, ये इसका आएगा। अब एक चीज देखो प्यारे दोस्तों, ये ट्रायंगल बन गया, इसके बीच की दूरी निकालो तो पांच का पच्चीस, पच्चीस रूट पचास आ गया। यहां दूरी निकालो, ये भी रूट पचास आ गया। ये निकालो तो ये रूट सौ आ गया। अब सर दूरी इतनी कैसे निकाल दी, आप बैठ के निकालना। x minus x one minus x two का whole square, y one minus y two का होल स्क्वायर करके। दोस्तों एक चीज समझो, ये दूरी निकाल लिया, अब इसका जो अर्थ हुआ वो फाइव रूट टू हुआ, ये भी फाइव रूट टू हुआ और ये दस आ गया। अब यहां पर भी जो ये दूरी आ गई तो इन दोनों का वर्ग करके जोड़ने पर इसके वर्ग के बराबर है, मतलब ये राइट एंगल हो गया, समकोण भी हो गया, और ये दोनों भुजाएं बराबर हैं तो समद्विबाहु समकोण त्रिभुज हो गया, मतलब समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, आंसर नंबर डी हो गया। सर कैसे, याद करो, अगर आप यहां पर देखो ये फाइव रूट टू, ये फाइव रूट टू और ये टेन है। मैं आपको याद दिला देता हूं, अगर मैं इसको five root two, five root two से भाग दूं तो ये रूट टू आएगा। याद करो वन इस टू वन का रेशियो आ गया कि नहीं आ गया? अरे नब्बे के साथ जब पैंतालीस पैंतालीस दिखता था तो ये दोनों भुजाएं बराबर हो गई और ये नब्बे भी हो गया, मतलब समद्विबाहु समकोण त्रिभुज जिसकी दो भुजाएं बराबर भी हो और एक भुजा नब्बे डिग्री, मतलब एक कोण नब्बे भी हो। उन्नीस के बाद बीस नंबर क्वेश्चन, बहुत मोहब्बत से सीखेंगे, बहुत है मोहब्बत से।
सीखेंगे मगर प्यार से, मासूम से दोस्तों। हर एक चीज को सिखाया जाता है। यदि x square plus x plus one बराबर जीरो समीकरण के मूल अल्फा कॉमा बीटा हो तो अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की पावर फोर क्या होगा। एक चीज देखो कि जब हमसे कहता है x square plus x plus one is equal to zero, अब इसके दो रूट्स की बात की जाए तो गाइस आप अच्छे से जानते हो कि अगर रूट्स की बात करता है तो सम ऑफ द रूट्स होता है अल्फा प्लस बीटा माइनस का बी अपॉन ए और product of the roots alpha into beta जो कि सी अपॉन ए होता है। बोलो हाँ, अगर हम यहां पर रखें तो ये तो माइनस वन हो गया और ये जो वैल्यू हो गई वन, यहां से देखो अल्फा बराबर वन बाई बीटा आ गया, रिप्लेस कर दो। जब आप रिप्लेस करोगे तो alpha plus one by alpha बराबर माइनस वन आएगा। अब सर कैसे आपने रिप्लेस किया? अरे प्रभु अल्फा बराबर वन बाई बीटा तो बीटा बराबर वन बाई अल्फा, तो बीटा की जगह वन बाई अल्फा लिख दिया। बोलो हाँ, बात बराबर है। मतलब जो ये हमें चाहिए अल्फा की पावर फोर, तो वन बाई अल्फा की पावर फोर हो गया। अब देखो भाव एक का दो निकाल लो, एक का दो हमने सब पढ़ाया हुआ है, एक का दो उस वैल्यू का स्क्वायर प्लस वन, सॉरी एक का दो उस वैल्यू का स्क्वायर माइनस टू, अरे ये ए होता तो ए स्क्वायर माइनस का टू, तो ये माइनस का वन आया, और सेम चीज एक का दो तो ये भी वही आएगा, तो राइट आंसर इसका माइनस का वन आएगा। प्यारे दोस्तों ये चीज हमने आपको कई बार समझाई है, हम यहां लिख भी देते हैं कि अगर x plus one by x बराबर ए होता है और x square plus one by x square चाहिए तो वो ए स्क्वायर माइनस टू होता है, और उसके ऊपर चाहिए तो ये पावर b, तो x की power four plus one by x square four, तो वो बी स्क्वायर माइनस टू होता है। ओहो नहीं दिखा, दिखाया जाएगा, ठीक है, ऊपर लिखा हुआ है, एक बार रिपीट करेंगे। कहता है x square plus x plus one बराबर जीरो, तो सम ऑफ रूट्स मूलों का योग पर अल्फा प्लस बीटा माइनस का बी अपॉन ए, इससे कंपैरिजन तो minus one, product of the roots जो कि वन आया। अब हम यहां जान गए कि बीटा बराबर वन बाई अल्फा हो जाएगा, रिप्लेस किया alpha plus one by alpha बराबर माइनस वन, एक पावर से अगर दो पावर में जाएंगे तो उस वैल्यू का स्क्वायर माइनस दो जो कि माइनस वन आया, अरे बोलो हाँ, और दो से चार में तो अब वो बी हो गया, उसका स्क्वायर माइनस वन, समझ गया, माइनस टू, तो minus one is the right answer. चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन को समझेंगे मगर प्यार से। हर एक चीज को दिल से सिखाया जाएगा, मोहब्बत से सिखाया जाएगा, और आपके लिए तो दिन रात एक कर दिया जाएगा। जी हां।
क्या कहता है क्वेश्चन? कहता है दिए गए चित्र में इतना इतना पैरेलल है, हम आपको बता दें एक होती है थेल्स थ्योरम। थेल्स थ्योरम क्या कहती है? थेल्स थ्योरम कहती है कि अगर ये लाइन इसके पैरेलल है तो जिस रेशियो से ये दोनों भुजाएं हैं उसी रेशियो से ये दोनों भुजाएं होंगी। ये मैं नहीं कहता हूं, थेल्स थ्योरम कहती है सिमिलरिटी में। वही हाल यहां पर कह रहा है कि एबीसी एक त्रिभुज है जिसमें डीई पैरेलल है बीसी के, मतलब समांतर है, और हमसे कह रहा है एडी और बीडी का रेशियो तीन और पांच है। एडी और बीडी का रेशियो मतलब ये तीन और पांच के रेशियो से है, तो ये भुजाओं का रेशियो भी तीन और पांच हो जाएगा। हमसे खुलकर कहता है कि एसी बराबर 4.8, मतलब दोनों का योग आठ है, यही बराबर 4.8 मतलब 0.6 टाइम्स, बोलो हाँ। और हमसे कहता है एई बता दो, 0.6 का गुणा करोगे 1.8 is the right answer, 1.8 is the right answer guys, 1.8 is the right answer. ये क्वेश्चन हम आपको बता दें 22 नंबर अच्छा क्वेश्चन है। एक जमाने में ये r s aggarwal की किताब में होता था और 90% लोग इसे गलत साबित कर दिए थे कि क्वेश्चन गलत है, क्वेश्चन गलत है, 90% एक जमाने में। ठीक है, पुरानी किताबों में छपता था, शायद नई किताब में नहीं है, पुरानी किताब में ये क्वेश्चन था r s aggarwal में, और ये एक बार railway में पूछा भी गया हुआ क्वेश्चन भी है। समझेंगे हमारे तरीके से। एक व्यक्ति धारा के विरुद्ध नौका को तीन चौथाई, देखो धारा के विरुद्ध होता है तो हम लोग जानते हैं u1 one minus U two धारा के विरुद्ध और u1 plus U two धारा के साथ। पहले बात तो ये समझो, धारा के विरुद्ध जिसे अप स्ट्रीम कहते हैं और धारा के साथ जिसे डाउन स्ट्रीम, ठीक है। तो एक व्यक्ति धारा के विरुद्ध नौका को तीन बटा चार किलोमीटर खेने में इतने मिनट लेता है, मतलब तीन बटा चार किलोमीटर में स्पीड है, और 11 से ही एक बटा चार मतलब पैंतालीस बटा चार मिनट लेता है। कितना लेता है? पैंतालीस बटा चार मिनट। घंटा में बना लेंगे भी, देखो कैसे, चार से चार गया, तीन से पंद्रह बार में गया, मतलब एक किलोमीटर दूरी पंद्रह मिनट में तय करता है। एक घंटे में साठ होता है तो चार किलोमीटर इसकी स्पीड हो जाएगी। बोलो हाँ, तो चार किलोमीटर प्रति घंटा इसकी स्पीड हो जाएगी गाइस। यही चीज तो सिखाना है। फिर हमसे कहता है वापस लौटने पर साढ़े सात मिनट लेता है। अब वापस लौटने में साढ़े सात, तो दूरी तो वही है तीन बटा चार, साढ़े सात का मतलब पंद्रह बटा दो। बोलो हाँ। अब हमें अगर इसको घंटा बनाना है, घंटा तो दो ऐसे, चार का गुणा यहां कर लो तो चार का गुणा यहां कर लो, बारह बटा दो, छह किलोमीटर एक घंटा, क्योंकि साठ मिनट हो गए, तो ये छह किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से हो गई।
अब हमसे क्या चाहता है, स्थिर जल में व्यक्ति की चाल, मतलब u1 की चाल। पूरा यूट्यूब में पढ़ा रखा है, u1 मतलब व्यक्ति की चाल होता है, u2 मतलब धारा की चाल होता है। तो टू you one ये दस हो गया, तो u1 बराबर पांच किलोमीटर प्रति घंटा। दोस्तों ये इसका आंसर होगा। बहुत मोहब्बत से बताया है, बहुत है मोहब्बत से। ये क्वेश्चन फॉर्मूला बेस्ड है, एसएससी का फेवरेट भी रहता है इस टाइप का question. Eight eighteen ABC is the right answer आ जाएगा। देखेंगे मगर प्यार से, मगर प्यार से, हर काम प्यार से ही होता है, ये बात याद रखना, ठीक है। क्या कहता है, two A plus B plus three C बराबर जीरो और इतने का मान बताइए। गाइस समझो, इसमें फॉर्मूला होता है A cube plus B cube plus C cube minus का three A B C is equal to A plus B plus C. कई सारे लगते हैं फॉर्मूले, हम एक ही लिख रहे हैं। और जब हमने, आ, पढ़ाया हुआ है अलजेब्रा में, किसमें, अरे एनटीपीसी का यूथ में भी पढ़ाया हुआ है फॉर्मूला, ठीक है। तो हमने बताया कि इसमें इफ यदि a plus B plus C बराबर शून्य हो तो जो a cube plus B cube plus C cube की वैल्यू होती है वो थ्री ए बी सी के बराबर होती है। अब आप अपने क्वेश्चन में देखो कि हमें कह रहा है two A plus B plus three C लिखा है ना, इज इक्वल टू जीरो, और हमसे कहता है eight A cube B cube सत्ताईस सी क्यूब, मतलब इसको इस पैटर्न पे ढाला गया है। जब ढाला गया है और इसको ये चीज है तो ये शून्य है तो ये चला गया, ये चीज मतलब इस कंडीशन पे लाके खड़ा कर दिया। और जब कंडीशन पे लाके खड़ा कर दिया तो कुछ नहीं लिखना है, सिर्फ तीन लिखना है, ये टू ए लिखना है, ये बी और ये थ्री सी, बस हो गया, टू ए बी और थ्री सी। अट्ठारह ए बी सी इसका answer. The right answer of this question guys eighteen ABC आएगा। क्या आएगा? अट्ठारह एबीसी इसका आंसर आएगा। डरने की बात नहीं है, एक कॉन्फिडेंस लाना है आपको और कुछ नहीं, नथिंग स्पेशल, सिर्फ एक कॉन्फिडेंस लाना है और मोहब्बत से पढ़ना है। बोलो हाँ, अट्ठारह ABC is the right answer of this question. चीजों को समझो, इसका कंपैरिजन इस पैटर्न पे ही होगा और आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए प्यारे दोस्तों, चौबीस नंबर क्वेश्चन को सीखेंगे मगर प्यार से। अच्छा क्वेश्चन है और याद रहे यूथ का पाइप एंड सिस्टम जरूर लगाना, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। मतलब यूथ किताब को ही एक दो बार घोल के पियो, मतलब आपको अपनी बेसिक किताब यूथ की किताब yct मैथ को ही रखना है अगर इस साल अच्छे से सिलेक्शन लेना है। मतलब आप पेपर में जाओ चिल मार के, क्योंकि वही भाषा यहां पर भी यूज होती है।
इनलेट पाइप एक, एक खाली जलाशय को 32 घंटे में भर सकता है। इनलेट मतलब भरने वाला पाइप खाली जलाशय को 32 घंटे में भर सकता है, और एक खाली करने वाला पाइप जिसे आउटलेट बोलेंगे, जबकि एक निकास पाइप इससे भरे हुए जलाशय को 40 घंटे में खाली कर सकता है। एलसीएम 160 आएगा, इसकी क्षमता 5 और इसकी क्षमता 4 आएगी, जो कि माइनस की। अब भाषा समझना, जलाशय खाली होने ही स्थिति में दोनों पाइपों को एक साथ खोला गया, लेकिन निकास पाइप को तब बंद कर दिया गया जब जलाशय का एक तिहाई भर जाता है। मतलब 160 यूनिट काम होना है, 160 ऐसे लिखा गया, एक तिहाई जब भर जाता है, एक तिहाई तक ये दोनों काम करते हैं, तो 5 में से 4 गया, एक ही आया, तो बचा जो भाग 160 का 2/3। तो यहां पर कह रहा है लेकिन निकास पाइप को तब बंद कर दिया गया जब एक तिहाई, तो अब खाली वाला बंद हो गया, तो अब भरेगा कौन? ए वाला, ए भरता है। अब ये 5, बस इनको जोड़ डाला, लाइव झिंगा लाला, आंसर आ गया। सर कैसे? 5 से ये जाएगा, आज ही जाएगा, काट लेना, कितनी बार में? 24 नहीं 32 बार में। तो ये हो गया क्या, मैं यहां लिख देता हूं 160/3 और 32 दूना 64/3, ये आ गया 224/3। भाग दो या ऑप्शंस देखो, 74 सही 2/3, हाँ खत्म बात। सर कैसे इतना कॉन्फिडेंस कैसे भैया? पड़ोस में गए 80 तो 80 गुणा 3 करते 240 है ही नहीं, 224 ही है, बाकी किसी में ऐसा बन नहीं रहा था। तो ये एक तरीका है, एक बार फिर से समझो। ए 32 घंटे में पाइप टंकी को भरता है, बी 40 घंटे में खाली करता है, दोनों का एलसीएम लिया जो कि 160 आया। बोलो हाँ, 32 से भाग दो के ए की कार्य क्षमता 5 और 40 से तो इसकी कार्य क्षमता माइनस का 4। हमसे देखो ये अच्छा है, कहता है कि दोनों एक साथ खुले रहे कब तक? जब टंकी का एक थर्ड भर गया, तो 160 1/3, 5 इससे 4 खाली हुआ, एक ही काम हुआ। अब 2/3 एक बी को बंद कर दिया तो 160 2/3 कौन कर रहा है? ए कर रहा है। देन आंसर। और ये अंतिम क्वेश्चन, ऐसे पैटर्न के क्वेश्चन लगातार 50 नंबर, 49 नंबर, 48 नंबर और आज 47 नंबर, मतलब उनमें से 2 सेशन में शायद ऐसे क्वेश्चन आ चुके हैं, लास्ट वाले में तो आया था, ठीक है। तो इसको समझेंगे फिर से मगर प्यार से। देखो कैसे, 1/5 ऐसे लिख दिया प्लस, अब जो ये लिखा है तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ट्रिपल नाइन ऐसे plus four four, आ, four nine four ऐसे लिख सकते हैं मेरे भाई, करने वाली बात नहीं, लिख ही सकते हैं। 495 ऐसे और।
गुणा है ना, आ, चलो मत लिखो मेरे भाई, कोई बात हाँ, कोई नहीं। Nine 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 four question को लिख देते हैं, nine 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 five four nine five और नाइनटी नाइन। चलो ऐसे लिख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं। एक चीज देखो, इसका गुणा इसमें करना है, तरीका समझना, यहां लिख देते हैं ट्रिपल नाइन ऐसे फोर नाइन फाइव, ये इंटू बड़ा दिक्कतदायक लोगों लगता है, इसमें एक कम करो तो ये चार आया, नौ में से चार गया पांच आया, नौ में से नौ गया जीरो आया, नौ में से चार गया पांच आया, बोलो हाँ, और चार नौ चार को आगे लिख दो, ये इसकी वैल्यू आ गई। मतलब एक बटा पांच तो ऐसे रहा, फोर नाइन फोर ऐसे लिख दिया, फाइव जीरो फाइव ये हो गया, ठीक है, plus triple nine four upon four nine five ऐसे और ninety nine. I think so ninety nine से ये पांच बार में जाएगा, नाइनटी नाइन से ये पांच बार में जाएगा, बोलो हाँ। और जब ये चला गया मेरे भाई तो ये चीज समझ गए होगे इंटू। अब देखो जब चला गया, अब ये एक इसमें जोड़ दो तो नाइन नाइन फाइव हो जाएगा, तो आप जोड़ लो कोई दिक्कत नहीं, सभी के नीचे पांच होगा, चार पांच नौ एक दस जीरो हासिल एक, नौ जीरो दस हो गया हासिल एक, नौ नौ पांच चौदह और हासिल एक वाला क्या, हासिल एक वाला पंद्रह। फिर यहां आ जाओ, चार एक पांच हो गया, नौ ऐसे हो गया, फोर ऐसे हो गया। अब आपको भाग देना पड़ेगा, ठीक है। तो कुछ गड़बड़ तो ओहो ओहो ओहो, अब देखो सर हमको कैसे मालूम चल गया गड़बड़ हो गया, क्योंकि ये भाग जा ही नहीं, मतलब जा तो रहा है, आंसर आएगा नहीं, ठीक है। हमने यहां नाइन नाइन फोर लिखा हुआ है और क्वेश्चन में यहां फोर नाइन फोर लिखा हुआ है, तो इसके लिए क्षमा प्रार्थी, ये सॉल्यूशन भी सही है जो इसमें लिखा था। अब जो इसमें लिखा है हम उसके हिसाब से बता देते हैं, ठीक है। तो डरने की कोई बात नहीं, ऐसी गलतियां होती हैं और ऑटोमेटिक समझ में आ जाती है, तो इस चीज को आप लोग समझ लेना। रिकॉर्डेड में मैं चाहूं तो इसको हटा भी सकता हूं, पर कभी नहीं करता हूं मैं, ऐसा करता ही नहीं हूं कि एडिटिंग करके वीडियो डालूं, समझे नहीं। वो जो महान लोग हैं वो करते हैं, जो मिस्टेक है तो वो होती है मिस्टेक। दोस्तों अब इसको हम करेंगे फिर से, यहां जो गुणा किया था वंस अगेन सीखेंगे, वो सब सही था, जो इसके हिसाब से वो सब सही था।
एक कम किया चार आया, नौ में से चार गया पांच आया, नौ में से नौ गया जीरो आया, नौ में से चार गया ये पांच आया, फोर नाइन्टी फोर ऐसे आया। तो four ninety four five zero five ऐसे, फोर नाइन्टी फोर ऐसे अपॉन फोर नाइन फाइव ऐसे गुणे नाइन्टी नाइन ऐसे प्लस एक बटा पांच ऐसे। हिम्मत होनी चाहिए आदमी के अंदर। चलिए दोस्तों अब ध्यान देना, इस वैल्यू से ये गया। अब देखो चार पांच नौ, ए, चार पांच नौ एक दस जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, दस ये भी जीरो हो गया, एक हासिल ये पांच हो गया, ये उनचास हो गया और पांच क्योंकि ये भी है, भाग दोगे डबल नाइन ट्रिपल जीरो इसका आंसर आएगा। और ये आंसर क्या पूर्णतः सत्य है, क्या है, पूर्णतः सत्य है। Double nine triple zero is the right answer of this question. I hope आपको सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक तो बनता है, बाकी जैसा आप समझो तो पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा। जय हिंद जय भारत, फिर मिलेंगे और पढ़ाएंगे।